टाटा और अशोक लेलैंड के बाद अब एक और भारतीय कंपनी ने हज़ारों की संख्या में electric buses को मैन्युफैक्चर करने के लिए एक बहुत बड़े टेंडर को इनवाइट किया है, जहां पर लगभग तीन हज़ार चार सौ बहत्तर electric buses को मैन्युफैक्चर किया जाएगा और इन सभी की मैन्युफैक्चरिंग make in India के तहत भारत में की जाएगी। जहां पर इस टेंडर को इन्वाइट करने वाली कंपनी का नाम है Convergence Energy Services लिमिटेड, जो कि एक पीएसयू मानी जाती है और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर में ये कंपनी काम करती है। सो वहीं रिसेंटली आई मनी कंट्रोल की रिपोर्ट के मुताबिक माने तो भारत के नौ शहरों में electric buses को ऑपरेट करने के लिए इस कंपनी ने इस टेंडर को इनवाइट किया है, क्योंकि इन शहरों में डिमांड सबसे ज़्यादा बढ़ चुकी है। अगर हम शहरों के बारे में बात करें तो उसमें शामिल हैं Mumbai, Delhi, Bangalore, Hyderabad, Ahmedabad, Chennai, Kolkata, Surat और Pune. जहां पर इस टेंडर को इनवाइट करने में STU यानी कि state transport undertaking की डिमांड के तहत इन बसेस को मैन्युफैक्चर किया जाएगा और एक्सेस भी हमारी FAME II यानी कि faster adoption and manufacturing of electric vehicle के तहत इनको ऑपरेट किया जाएगा और बहुत सारी सब्सिडीज यहाँ पर कंपनी देने वाली है। सो CESL के द्वारा जारी किए गए इस कॉन्ट्रैक्ट में लगभग तीन हज़ार चार सौ बहत्तर बसों को मैन्युफैक्चर किया जाएगा और यहाँ पर टाटा, अशोक लेलैंड और भी कई भारतीय बस मैन्युफैक्चरर कंपनियां यहाँ पर पार्टिसिपेट करने वाली हैं। यहाँ पर सारी कंपनियां make in India मिशन के तहत इस प्रोजेक्ट को बना करके कंप्लीट करेंगी। और ओवरऑल इस रिपोर्ट के मुताबिक माने तो भारत के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को और ग्रीन क्रांति को प्रमोट करने के लिए ये सारे छोटे और बड़े स्टेप्स उठाए जा रहे हैं। वैसे आप लोगों की इसके बारे में क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा। भारत के ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।